मैं मा हूँ, धर्ती मा जब दानवता सिर उठाती है, मानवता करह उठती है दानवता और मानवता का ये संगश बहुत पुराना है इस संगश का परिड़ाम सबको मालूम है लेकिन जब तक ये कथा अपने अंत तक नहीं पहुँचती मानवता को अपार दुख और प्लीड़ा से जूजना पड़ता है जब रावन ने यग्य रुकवाने के लिए कर अथ्वा रक्त जैसी भयानक शर्त रखी तो मैं काप उठी, ये तो बरबरता की हद है किन्तु शायद यही अत्याचार तो एक ऐसी कथा को जन्ग देने वाला है जिसे संसार कभी भूल ही नहीं पाएगा जो मानव इतिहास के एक सुनहरे युक की कथा सिद्ध होगी प्रणा महारानी महारानी, हमें विश्वास है कि आप हमारे लिए कोई शुप समाचार लाई होंगी ये कैसे संगो है कि महाराज ने हमारी महारानी की बात को टाल दिया हो हे महारानी, बताए महाराज ने क्या कहा, उन्हें हमारे उपर दया आई बेहनो, मुझे बहुत दुख है कि आपको सुनाने के लिए मेरे पास कोई भी सुख़ समाचार लाई है मेरे जोली में आपको देने के लिए कुछ भी नहीं है आप तो महारानी है मुझे दुख है मैं माहरानी होकर भी आभे की तरह वेवश इस्त्री हूं आज मुझे ग्याद हुआ कि इस्त्री माहरानी होकर भी केवल इस्त्री होती है जिसकी याचना को ठुकराया जा सकता है मुझे एक्षमा कर देना, मैं आप लोगों के लिए कुछ नहीं कर सकी, कुछ भी नहीं लंका पती की जय हो, यह रिशीगन है, इनका अपराद यह है कि इनुने यग तो किया, कि तु यग्य का कर नहीं दिया, कर नहीं दिया, क्यों नहीं दिया? इन दुष्ट्रों का कहना है कि यह रिशी है, अचारियां है, विदवान है, धन प्राप्ती का कोई साथे नहीं है इनके पास क्या ये सत्य लें ये सर्वता सत्य हैं लंकेश हमारे पास स्वण मुद्राय नहीं है हम कर देने के योग ये नहीं है तो दंड देने का अधिकार है आपको वद्रिक आग्या लंगेश इनके शरीर से चार-चार चशक रक्त निकाल लिया जाए हुआ हमें छबाग कीजिए महराज हमें कि पध्यान पहे हुआ हम इने मृत्य दंड नहीं दे रहे हैं इसलिए इनके शरीर से रत्तिस पकार निकाला जाए ये जीवित भी रहें और जीवन को अभी शॉप भी समझे ले जाए ने मेरे सामने से के अगा तुर्ण करने वाले रिश्यूँ को एक दिन में नहीं मारूँगा एतनी सरल्ता से नहीं मारूँगा मैं इने इस प्रकार जीवित रहने दूगा येने जीवन से एक खिरणा हो जाए प्रकार कि उे रहाए के खिर फुचार को जाए हाा! हा! 들을 됨 सב titles behaving बखोगज जाठाठा, बखोगे वर लुटूजी! रषटोजाठा पुफ!! falan पुटुजी!! मुटेइ!!! पुटड़!! illness werुटилаa ज ए聞 भरुटु जाठाठा, भ tuberज जYo... ज्वाह! हु teorist favors पुर! हु Hamburg जए जe जए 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 केंट कर दोदें परिजने कि दोदें! है कमलनें ये तो घोर अन्याय हो रहा है ये तो पशुता है ये निर्मंता असानी है जानता हूं महादेवी जानता हूं परंतु आप भी ये जान लीजे महादेवी कि रावन के पतन की कहानी इसी रक्त से लिखी जाएगी अाई महादेवी हर युग में ये होता रहा है और ऐसा ही होता रहेगां कि अत्याचार रक्त की नदीयां तो अवश्य बहता है किरन्त में उन्हीं नदियों में डोब जाता है प्लंतु ही कमलनें अभी तो ऐसा लगा इंहासले निर्दोशों कर रख्त कभी महारत में जाता है जिस प्रकार अंधियारी रात्री सूर्य की एक किरण not वह सामना नहीं कर पाती उसी प्रकार अत्याचार क्रांती की पहले सिंगारी को भी सेहल नहीं और नुक्षियारी मंदोदरी कितनी बली नारी इसomat है कि महादेवी कमल सब्त कीट में खिलता है और मंदोदरी को इस क्रांती में एक बहुत महत्वपूर भूमी का निपानी है महादेवी जिस क्रांती में नारी की भूमी का ना हो वो क्रांती कभी सफल नहीं हो सकती फिर वो क्रांती चाहे घर के भीतर हो या घर के पाहर लंका पती की जय हो महराज मैं उपस्तित हूं मेरे योगे कोई आदेश मैं ये जानना चाहता हूं अजिक्तिश को का शाओन प्लतियों पर लगाए गए यज्यकर से को हमारे कोई में कितना धनिकत्र हुआ इस आप मोर्न क्यों है महामंत्री जी अज一下 उत्तर क्यों नहीं देते हैं उत्तर क्योंनेदेते आप क्योंके मुझे पूर्ण विश्वास ऐसा कि मेरे उत्तर से आप तनिक भी परसंद नहीं होंगे क्यों कि चत्थ तो यह है महराज कि यग्यकर से राज-कोश में एक फूटी-कॉडी भी नहीं आई है कि यह कैसी संभव है इतने कड़े दंड के भय ने भी रिशियों को भय भी नहीं कि यह कैसे संभव मामंतर जी भैवी उए महराज हुए हैं भैवी किंटु निर्धन होने के कारण जिनके शरीर में शक्ति और रक्त है वे रक्त दे रहें और इस प्रेक्रिया में बहुत से रिश्यों के प्रांर भी जा चुके हैं जिन पास देने के-लिए कुछ नहीं है वो हमारे राज से भाग कर दूसरे क्षेत्र में शर्ण ले रहे हैं हमारा राज से दुष्ट रिश्यों का भागना अशुब समाचार नहीं है मामंत्री जी किन्तु ये अशुप समाचार अवश्य है कि हमारे राजखोश में कोई वृध्धी नहीं हुई ये अशुप समाचार है मैंने उनके शरीर से रखत निकानने की योजना इसी लक्ष को सामने रखकर बनाई थी या तो वे कर देंगे या फिर यग्य करना बंद कर देंगे लगता है हमारे दोनों ही लक्ष पूरे नहीं होए किन्तु अप उनके रखत का हम क्या करेंगे किस काम क्या उनका रखत लंकेश की जैहो राजवधी का आपसे मिलना चाहता है माराज भेजो उसे जवाग्या महान समराट रावण की जैहो मेरे पास आने का कारण बताओ महाराज रिश्यों के शरीर से निकाला हुआ रखत इतनी बड़ी मात्रा में एकत्र हो गया है कि समस्त वातारवण के दूशित हो जाने का भाय है राजवधी ने चेतावनी दी है कि रखत राजज सिमाओं से बाहर ना निकाला गया तो सारे रजज में महामारी फैल जाने का भय है महाराज महामंत्र जी जी महाराज प्रिश्यों के रखत को कागरों में भर लिया जाए और सेनापती को आदेश दीजिए कि वो सेनिकों से कहे कि इस रखत को हमारी रजज सीमा के बाहर फैंकाए जो आग्या महाराज प्रिए और सेनापती से यह भी कहिएगा कि यह सारा कार रात्री के अंधेरे में होना चाहिए क्योंकि मैंने चाहता कि किसी को पता चले कि यह कार कब हुआ कि किसनी किया सब कुछ आपके आदेश अनुसार होगा महराज क्योंकि मैंने अनुसार होगा महराज क्योंकि मैंने यह सी bulbs जब सारी किसी इसकार हे रहे यह तो रख्थ है यह रख्थ कहां से आया आकाश से आकाश से चलिए गुरुदेव विश्वमित्र को इसकी सूचना दे जाने ये क्या रहसे है चलिए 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 गुरुदेव गुरुदेव क्या हुआ सब कुशल तो है गुरुदेव हम सब तपस्या में लीन थे हमारे शरीर पर और आसपास की भूमी पर कुछ छीटें गिरें हमने देखा तो वह रक्त की बूंदें थी गुरुदेव क्या रख्त की बुंदे चलिए देखते हैं आईए गुरुदेव यह तो गोर आश्चर है यदि आकाश से रक्त बरसेगा तो इस धर्ति का क्या होगा अवश्य ही इस धर्ति पर कोई प्रकूप तुटने वाला है आप प्रकूप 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 कि देखा कमल नहीं दुष्टों ने सारा रप्त राजा जनक के खेट में फेग दिया राजा जनक के राज्य में भह्यूं का रकाल पढ़ने वाला है महादेवी क्यों कमल नहीं महादेवी मिधिला की उपजाओ भूमी बंजर बन जाएगी क्योंकि जिस भूमी पर निर्दोशों का रक्त छड़का जाता है वो भूमी कुछ भी उपजाने योग के नहीं रहती किन्तु ही कमल नहीं ये तो घोर ने आया है अपराद कोई करें दंड कोई पक्ते निर्दोशों का ये लहूं रावन के अपरादों का फल है और दंड भूगेंगी तो ख्यारे राजा चनक और उनकी किसान जिनकी भूमी बंजर हो जाएगी महादेवी विधाता के हर कार्य के पीछे कोई न कोई उदेश्य अवश्य होता है ये तो असंभव है कि रावन को उसके अपरादों का दंड ना मिले और राजा जनक के राज्य में अकाल का पढ़ना ये भी किसी नई कथा का आरंभ सिध्ध होगा कैसी कथा अभी मैं इससे किन है अधिक कुछ नहीं कह सकता महादेवी MAY, अवश्य जानता हूँ कि इस नहीं कथा की नायका भी आप ही होंगी, मैं? कैसे? आहहहहहहहह Agriculture ये ना पूछिये महादेवी नहीं पूछूँगी, मैं चानती हूँ जिस कथा की नायका मैर होंगी, उसके नायक तो आप ही होंगी, और जिस कथा की नायक आप होंगे, वो कथा में लिए संसार की संदर्दम कथा होगी वास्तैयोंमें वो कथा बहुत सुंदर होगी महा देवी, उस कथा का एक छोर राजा जनक के राज ज्ज में और दूसरा छोर राजा दशरत के आंगन में होगा पंतु हे कमलनायन, जिन दो राजाओं के नाम आपने लिए, वो दोनों तो संतान हीन है मा देवी उन दोनों की संतान हींता ही तो इस कथा का राश्य होगा प्रणाम कुर्देव यशत्स्वी भाव कैसे कष्ट किया राजन यह कुल गुरू मैं सर्वता हताश और निराश हो चुका हूँ निराश किस से स्वयम से संसार से और इश्वर से भे एप्रबो एप्रबो इश्वर से निराश यह तो पाप है राजन उसके भेद कोई नहीं जानता कैसे निराश नहों गुर्देव पहले कोशल लिया फिर सुमित्रा और अब कह कही तीन पत्नियों के होते हुए भी मेरे घर का आंगन सुना पड़ा है राजन संतानोत पत्ते पत्नियों की संख्या पर निर्भर नहीं करते इसके एक नहीं अनेक कारण होते हैं और उनमें सबसे बड़ा कारण तो इश्वर की इच्छा है तो मैं इश्वर को कैसे मनाऊं गुर्देव क्या प्रार्थ ना करूं चंता मत किजी राजन हर कारे का एक समय होता है और अब वो समय आ गया है मैं आपके घर में संतान की उत्पत्ति के लिए उत्र कामेश्टी अग्य करूंगा और उसके उपरांत यह संभाव है कि आपके संतान का जन्म ना हो तो कुर्देव यह अग्य मैं पहले भी कर सकता था किन्तु मुझे उचित समय की प्रतीक्षा थी निश्चन दोकर जाई यह राजन यग्य की तैयारी कीजिए जो आख्या गुर्देव प्रणाम गुर्देव दिशास्वी भाव जो आख्यास्वी निश्चन दोकर जाई यह राजन दोकर जाई यह राजन दोकर जाई यह राजन जो आख्यास्वी निश्चन दोकर जाई यह राजन जो आख्यास्थ जो आख्यास्थ जो आख्यास्थ कि आप लोग इतने अधीर इतने व्याकुल क्यों है यह महाराज हम लुड़ गए हमारे हारे भरे खेद सूख गहे हैं महाराज महाराज हमारी उपजाह धर्ती देखते ही देखते बच्जार हो गई है महाराज सारे ताल तलईया कुवे जरने सोग गए हैं दूर दूर तक पानी दिखाई नहीं देता महाराज हमारे बच्ची फूग से पिलके रहे हैं कोशा धिक्स को आदेश दिया जाए कि कोशा गार का मुख खोल दिया जाए यदि अकाल के कारन हमारे राज्ये में मृत्यु की एक भी घटा हुई तो उसके लिए सभी कर्मचारियों को उत्तरदाई माना जाएगा अकाल से पीडित प्रजा को जी खोल कर धंदिया जाए भले इससे हमारा समस्त राजकोष रिक्ति क्यों न हो जाए राजन प्रणाम गुलगुरू आयुश मान भवर राजन आपकी उदारता और प्रजा पालन की भावना सराहनी है पर उससे कोई लाव नहीं होगा क्यों गुरू देव क्योंकि ये प्रकृति का प्रकोप नहीं है इसका कारण कुछ आओरी है आपका राजकोष वास्तों में रिक्त हो जाएगा पर धरती की कोख हरी नहीं होगी इसके लिए तो आपको कुछ और ही करना होगा क्या करना होगा गुरू देव मैं अपनी पीडित प्रजा को इस अकाल से बचाने के लिए कुछ भी करने के लिए तयार हूँ कि प्या मुझे शीगर पता है गुरू देव के मैं क्या करूँ इस विप्दा को टालने के लिए साधारन किसान की भाती सो आपको हल जोतना होगा दर्ती की जुताई बुवाई और गुड़ाई करनी होगी मुझे स्विकार है गुरू देव मेरी तो प्रजाही किसान है और किसानों का राजा होकर भला मुझे स्वेम हल चलाने में क्या आपक्ति हो सकती है संभव है इस अकाल का यही कारण हो किसानों का राजा होना तो स्विकार कर लिया परन्त अपनी प्रजा की भांगती उसके साथ कभी हल नहीं चलाया कभी खेती नहीं की कुरू देव मैं अपनी प्रजा के कल्यान के लिए स्वैम हल चलाऊगा रजा पालक पहराजनक की जै रजा पालक पहराजनक की जै रजा पालक पहराजनक की जै हे कमल नयन मितला नरिश चनक ने कितना सुंदर और कितना अन्पम नर्णे लिया है इस संकट की घड़े में वो अपनी किसान प्रजा की भाति खेत में हल चलाएंगे उनका ये निर्णे सुनकर मेरे हैदर प्रसनता से जोम उठाया है ए महा देवी और आपको इतना प्रसंत देगर मुझे जो प्रसंता हो रही है उसका परणन्म शब्दों में नहीं कर सकता महादेवी राजा वहीं है जो स्वयम को प्रजा के सुख़दुख का भागीदार समझेगे वो राजा ही क्या जो स्वयम को प्रजा से दूर रखकर अपने राजभवन के अश्वर्य का बंदी हो जाए स्वयम अपने सुखी संसार में इतना मगन हो जाए कि उसे ये पता ही नहों कि प्रजा पर क्या बीत रही है प्रजा कैसे जी रही है है महादेवी जो राजा संकट की घड़ियों में प्रजा के कंधें से कंधा मिला कर खड़ा नहीं हो सकता वो राजा कहलाने योग यही नहीं है और मुझे इसलिए और भी प्रसलता हो रही है कि जनक ने किसान के मातों को पहचाना यदि इशुर जन्म दाता है तो किसान अनदाता है वो धर्ति को अपने लहुच से सीच कर मानव को जीवित रहने का साधन प्रदान करता है सर्वता सत्य है महादेवी किसान धर्ति पर इश्वर का सहायक होता है परंतु इससे भी बड़ा एक सत्य और है महादेवी कि एक राजा तो केवल अपनी प्रजा का पालक होता है परंतु एक किसान सारी मानवता का पालक होता है इसलिए है महादेवी राजा जनक का हल थामन उनका गौरव कम नहीं करता बलकि उसमें और भी वृद्धी करता है हे कमलनेयन मेरे मन में राजा जनक के प्रती अपार स्मेह और आदर भाव का सागर उमरने लगा है नजाने इसका क्या कारण है महादेवी कारण के बिना किसी रहस्य का अस्तित्व संभवी नहीं है जिस प्रकार बादल के बिना बर्खा नहीं हो सकती अगनी के बिना धुआ नहीं हो सकता उसी प्रकार कारण के बिना कोई रहस्य जन्म ही नहीं ले सकता महादेवी हां इतना वश्य है कि रहस्य वही अती सुंदर होता है जिसका कारण तुरंत समझ में ना आ STAR आप कथा प्रारम होने से पहले ही उसका अंत जानना चाहते हैं महादेवी कि व्याकुल नहों कारण अतिशीग्राप के समझ में आ जाएगा आप तो बस जनक की मिधिला नगरी पर अपनी दृष्टी जमाए रखें और मुझे ये देखने दीजिए कि दश्रत की अयोध्या नगरी में क्या हो रहा है कि अध्या करने के कारण मारे गए अब किसी प्रकार अपने प्राण बजाकर यहां आए हैं कुछ उपाय किजिए रिशिवर धिरजधरिय रिशिवर यहां आपको कोई भय नहीं और कितने रिशिवर जो अब भी लंका में हैं उनकी संख्या का कोई अनुमान नहीं वे अनेक हैं नजाने दुष्ट रावन उनमें से कितनों के प्राण लेगा कोई उपाय किजिए रिशिवर कोई उपाय किजिए उपाय इसका उपाय केवल तेवर्शी नारद ही कर सकते हैं नारायन नारायन मुझे स्मरण किया रिशिवर अरे आप लोगों की दशा तो बिना कुछ कहें ही अत्या चार की पूरी परिभाशा बता रही है लंका पती रावण ने इने इस दशा को पहुचाया है और यदि सूधन ली गई तो जो रिशिगन लंका में रह गए हैं एक एक करके उनका भी अंत हो जाएगा इसलिए हिदेवर रिशी हमारी आप से ये विनती है कि आप स्री विश्मु से आग्रह करें कि वे इन रिश्यों के संकट का निवारन करने और दुष्ट रावण का नाश करने के लिए इस धर्ती पर आवतरित हो होना तो यही चाहिए रिशी विश्वामित कि लक्षमी नारायन को मनाने के लिए बड़ी घोर तपस्या करनी होगी और यह कार मैं नहीं कर सकता आप क्यों नहीं कर सकते देवर्शी कारण यह है श्रीमान कि मुझसे एक भूल हो गई मैंने दक्ष के दस चहस्त्र पुत्रों को डीक्षा देकर सन्यासी बना दिया जिसके फल्सुरूप दक्ष ने मुझे इश्राप दिया कि मैं किसी भी एक स्थान पर कुछी क्षन टिक सकता हूँ अब मैं क्या करूँ यदि मैं तपस्या अरंप करता हूँ तो मुझे उस्थान को कुछी क्षणों में छोड़ना पड़ेगा और भगवान श्री विष्णु को धरती लोग पर लाने के लिए कुछी क्षणों की तपस्या तो सर्वत्हा अपर्याप्त है इसका समाधान है देवर्षी और इसका केवल एक ही समाधान है यदि ये समस्त रिशी अपने जीवन में की वही तपस्या का तपोबल आपको देदें तो आप एक लंबी तपस्या की क्रिया से बच्च हैंगे हेरी शिगंड क्या आप इस्तियाक के लिए तैयार हैं ये तो हमारा सोभा कि होगा ओम नमो भगवते वासुदेवाया ओम नमो भगवते वासुदेवाया ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाया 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 ओम ये कमलेया आपके तेये देवाशी बड़ी लगन पर आपका तब करें हैं हाँ महादेवी देवाशी मुझे धर्ती पर बुलाना चाहते हैं तो क्या आप नहीं जाएंगे जाओंगा तो अवश्य जाना पड़ेगा महादेवी पर तो मुझे एक चिंता हो रही है किस बात की चिंता देविश्वर्ट चिंता ये है महादेवी की कहीं देवराज इंद्र इसका उल्टा आर्थ में निकानने देवराज के आपने भली चलाई वे तब से इतना भैदीत रहते हैं कि मानों तब का आविश्कार ही उनका विरोध करने के लिए हुआ हो यह किसी ने आसन लगाया आखे मुदी वहां उनका सम्यासम दोलने लगा महादेवी आपके मुख से शब्द निकलने की देर थी, वो देखिये, उनका आसन दोले ना दोले, उनका निश्चय अवश्य दोलने लगा है ये दिवर्शी को क्या सुची, क्यों कर रहे तब, उन्हें तपस्या की चावशक्तान पड़े हे दिवर्शी, यदि आप आग्या दें, यदि आप कहें तो हम पता लगाएं, कि उनकी तपस्या के पीछे क्या रहसे है पताल लगाने के क्या विशक्ता है अगनी देव, क्या विशक्ता है, हम जानते हैं, भली भाती जानते हैं कि जो भी तपस्या करता है, उसकी आख एवेंद्र के सिंहासन पर ही होती है, काम देव, काम देव माँ पस्थत हुँ देवराज, जाएए किसी भी ढग से, स्मनों रहे किसी भी ढग से, तेवर्शी की तपस्या में विगन डाल दीजिए, हमें चाते की बात इतनी बढ़ जाए कि, नियन प्रण के ही बाहर हो जाए, तेवर्शी का धान बटा दीजिए, उन्हें तपस्या से रोग दीजिए, जाएए, जो आज्या देवराज, अमारी आज्या का विलंब पालन हो, शीमा से भी बढ़ गया, जबरावन का पाप, धर्ती व्याकुल होठी, हुआ घोर संताप, आसन डोला इंद्र का, नारद का कप देख, देवराज को क्या पता, क्या है विधी का लेख, जो सुनेगा ये पुरान, भाएगा सुख और ग्यान, धर्म को ही धर्म जान, प्रेम की तुझे रतान, पीत युग बता रहे हैं, विष्णु पुरा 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 विष्णु पुरा